नमस्कार दोस्तों, health info India YouTube channel में आपका स्वागत है। इस video में हम बात करने वाले हैं एलोवेरा के फायदे और नुकसान के बारे में। एलोवेरा ऐसी औषधि है जिसके सबसे ज़्यादा सौंदर्य प्रसाधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। एलोवेरा में मिनरल्स और vitamin E, vitamin C, vitamin B1, B2, B3, B6, B12 और फॉलिक एसिड भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये न सिर्फ आपकी त्वचा को निखारने का काम करता है, बल्कि पेट संबंधी कई सारी बीमारियों से आपको निजात दिलाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एलोवेरा के जहाँ इतने सारे फायदे हैं, वहाँ इसके कई नुकसान भी हैं। यदि एलोवेरा सही तरीके से इस्तेमाल किया जाता है तो एलोवेरा कई तरीके की बीमारियों से छुटकारा दिला सकता है। इसका इस्तेमाल आपकी त्वचा पर भी असर डाल सकता है। आइए जानते हैं एलोवेरा से होने वाले फायदे और नुकसान के बारे में। मामूली जलने पर एलोवेरा जेल लगाने से आपको राहत मिल सकती है। इसका इस्तेमाल प्रभावित क्षेत्र पर दिन में 3 बार करें। एलोवेरा जेल का इस्तेमाल आप सनबर्न हुई स्किन पर कर सकते हैं, लाभ मिलेगा, लेकिन इसका मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि एलोवेरा जेल आपको सनबर्न से प्रोटेक्ट करता है। इसके लिए आपको सनस्क्रीन लगाने की आवश्यकता होती है। एलोवेरा जेल का इस्तेमाल आप शरीर में किसी भी मामूली कट पर कर सकते हैं। इसमें पाए जाने वाले औषधीय गुण संक्रमण फैलाने से रोकते हैं और चोट को जल्दी ठीक करने में सक्षम होते हैं। इसके अलावा एलोवेरा जेल इस्तेमाल करने से चोट के दाग नहीं बनते। इसे आप दिन में 3 बार लगा सकते हैं। एलोवेरा जेल जहां ऑयली स्किन के लिए उपयोगी है, वहीं रूखी त्वचा के लिए भी फायदेमंद है। इसके नहाने के तुरंत बाद लगाने से चेहरे पर नमी बनी रहती है। इसका नियमित इस्तेमाल करना आपके लिए लाभप्रद हो सकता है। आइए अब जानते हैं अधिक मात्रा में एलोवेरा के सेवन से होने वाले नुकसान के बारे में। कब्ज और गैस की समस्या में एलोवेरा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इससे आपकी परेशानी और बढ़ सकती है। गर्भावस्था में एलोवेरा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इसके उपयोग से गर्भाशय में संकुचन होने का खतरा बना रहता है। इसके कारण एबॉर्शन या बर्थ डिफेक्ट से जुड़ी समस्या हो सकती है। आपको किसी भी तरह से हृदय संबंधी परेशानी है तो आप एलोवेरा का सेवन ना करें। इसके सेवन से शरीर में ज्यादा मात्रा में एड्रेनालाइन हार्मोन उत्पन्न हो सकता है, जिससे अनियमित हार्ट बीट की समस्या हो सकती है। साथ ही आपको बेचैनी और घबराहट भी हो सकती है। ऐसे ही एलोवेरा के बहुत सारे फायदे और नुकसान होते हैं। उचित होगा कि आप इसका सीमित मात्रा में सेवन करें और इसके स्वास्थ्य लाभ उठाएं। आवश्यकता होने पर आप अपने चिकित्सक से परामर्श लें। अगर आपको एलोवेरा से जुड़ी जानकारी पसंद आई हो तो video को लाइक करें और health info India YouTube channel को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे एक और नए किसी फ्रेश video में, तब तक के लिए धन्यवाद।